ही गाइज वेलकम बेक तो मेर्ट चैनल तो आज हमापोची सीरिस को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं अगर आपने प्रीवाइच चैप्टरे स्क्राइशन नहीं नाम से प्लेइज डिस्क्रिप्षन में तो आप डैरेक्ट वहाँ पर strict करके ब कि देख सकते हो जैसके आपने प्रीवाइच मैं तुम्हारे सरत कोप्रेट करूंगा और जो मेरे परपस है यहां पर वह स्टोन ओफ लाइफ को उप्टेन करने जो कि फैदर एंपर सीक्रेट डालम में में बोलता है क्या स्टोन ओफ लाइफ तुम्हें पहले बोलना चाहिए था चैप्टर नंडर 89 की स्टारिंग होती है प्रिंस ओफ यान बोलता है अपने गार्ट को कि स्टोन ओफ लाइफ को लाव स्टोरेज से तो वो गार्ट बोलता है ऐस जैसे आपकी कमांड लुजंग सोच रहते है कैसा कॉंजिडेंस है मैंने सोचा नहीं था कि प्रिंस ओफ यान के पास भी होंगे मुझे बाई करना प प्रिंस ओफ यान बोलता है क्या यह काफी नहीं है एकट्ट बात ही है कि मुझे इन से व्जात चाहिए घ्यारश से तर मुझे प्रिंस ओफ्याण बोलता है के तुम्हें आउटसाइडर कैसे बना रहरे मैं तुम्हें इन्हें किस्त कर देता हूँ क्योंकि मेरिसाथ कोपरेट कर रहे हो लुजंग बोलता है थैङक्यू वहां पे काफी सादा हसारों सालों से ड्रैगन क्लैन भी माइन करता था और अब फॉर गोड कंट्रीज करती है पर अभी वहां पे जो डिपोजिट है वो काफी है तो में और भी जादा वहां पे रेयर मिनरेल्स मिलिंग स्टॉन ओफ लावा भी लुसंग बोलता अच्छा ऐ ड्रैगन क्लैन्स मैं की डेट बोडी जो की 10,000 एर से भी मतलब काफी सादा टाइम से स्टॉर है किसी सीक्रेट मेथड से लुसंग बोलता है कि वहां पर कुछ भी निया सिर्फ कॉप्सिज और भी जादा कॉप्सिज लुसंग बोलता है वहां पर कॉप्सिज जा रहे हैं लुसंग हरान होता है प्रिंस ओफियान बोलता है कि जो ओरिजिनली ड्रैगन क्लैन्स का प्लेस था जहां वह रहते थे लास्ट में उन्होंने बलड सैक्रिफाइस को अनलीश किया और काफी जाद अपने किन्स को सैक्रिफाइस कर दिया जो ओशन था वह एक डिसॉलेट ल एंपरर और ड्रीम गोड सीक्रिट एलम्स में पर जो हैवनली डॉन सैक्रिट एलम्स था उसमें कोई भी निजा पाया वही कोड था ड्रैगन क्लैन का जहां पर बड़ जादा लीविंग खतम हुए थे की साथ में काफी जादा डिवाइन सीर एलम्स के वोर्यर्स भी वहां वहां पर कोपसीज हैं ड्रैगन क्लैन के मेंबर्स के जिनने बड़ जादा सालों से प्रिजर्व कर रखा किसी सीक्रेट मैथर से हम उनके कोपसीज को कंट्रॉल कर सकते हैं किसी सावल से फिर हम रिजेक्ट नहीं हो पाएंगे बलड सैक्रिफाइस से और हम एंटर कर सकते ह है फिर हेवन्ली डॉन सीक्रेट एलम में लुजंग सुन रहा होता है बोलता है वहल अभी की बात की जाए तो हम अभी इनीशिल एक्स्प्रोरेशन स्टेज में ही है कि बड़ ज़दा रिस्ट्रिक्शन है कोपसीज को लेने के लिए ही इतना ज़दा असान नहीं है कोपस क बोलता है कि ब्लैक आरेंट टोकन को अप्टेन करने के बाद मैंने एक टीम को गैदर की है वेली फैद सी में एंटर करने के लिए तो मैं ऐसे स्टोन ओफ लाइफ चाहिए तो मेरे को फोलो करना तो मारी बेस्ट च्वाइस होगी मैं भी तुमारे हैद करूंग जितना मैं क चल चलते हैं और डिंक्स को लेता हैं सेलिब्रेशन में वो बैड जाते हैं और वह एंजू हाए कर रहे होते हैं आपस में दून अपने ग्लास्ट को ऊपर उडातें चीर के लिए परिंस ओफ ये फिर अपने ग्लास को नीचे रखत है कि मुझे फोलो करना खाने के बाद मै तुम्हें इंटेड्यूस करना चाहता है अपने मैन के साथ लिजंग बोलता है क्या है तुम्हारे मैन फिर वो खा के एक जग जग जा रहे होते हैं प्रिंस ओफियान हसता है तुम यहां पे लुजंग उनकी तब देखता है हरानी से तीन होता है दो लड़के और 11 NEW होते हैं उस लड़कियु और यह लड़की सज पूम्सराइब है जौन्साइब करते है यू योग मैं पूलता है कि छलो हम पांच तो मिलाक्ति हूं प्लर सकनाइब लांड वन हरान होते है, यू इंग हसती और बोलती है, कि मैं नहींद بलीव करती हूं, तो मैं ऐसी हर बाट ट्रिक में हमाइब हुग कि नहीं करता है रिज बोलता है कि cca'll the kia कोई जरूत नहीं है हमे ऐसा करने की हमा यह एंग बहुता है दुछ प्र्वावर नेच होते हैं नह MAC माइंसे क्ल युपि आप को स्पीड आपक है इसलिए इस ने जने जदा आटैक को लौंच किया एक इस वो प्रिन को को टेस्ट करना जाते है हात कि मुझे पते है तुम शानता हूं और उसी इस फोड़ते होती है कि आसे भोलतो रही हुं मैं पर मैं इसे forgive निकर सकती हूं जो कि deceive करते है हुँआ हुआ को वैल यह अच्छा prince को हुआ हुआ को कि है मैं सोच रहा था कि हसरी है मुझे किसी भी तरह से confirm करना पड़ेंगा कि यह capable है हमें join करने के लिए कि नहीं वो लूजेंग की तब देखती है सूसती है इसकी क्या प्रोलम है यह ऐसे खड़ा है स्टार्टिंग से ही इसे तो कोई प्रेदे कुछ मुवमेंट नहीं दिखा रहा है यूईंग बोलती है कि मैं तुम्हें ऐसे डोज नहीं करने दूँगी वो फिर अटेक करने के लिए आ रहे है ते लूजेंग की तरफ लूजेंग उसे डोज कर लेता है सानी से ही लुजंग सोच रहा होता है कि मैं भी रूल ओफ टाइम को लर्न करना चाहता हूं इससे पर यह टाइम ऐसे अंड करने का लुजंग जल्दी से मूव करते है लोफ स्पेस को यूज करके और उसका सामने आजाता है लुजंग हां लगा होता है वो उसके हाथ को पकड़ लेता हूं तो घुनाइड को कर डेता है इसमें रूल ओफ टाइम का भीиновर चेंज कर सकती यह क्या साथ थीर ना इसका सब्सक्रूट्य को नियुसरा जाधाह पावरफिल हो इसमें से फ़ागी यह रिवेन करेफ लिया यूइंग बोलते कि तुम क्या कर रहे हो तुम मुझे छोड़ की नहीं रहे हो लुजंग बोलते हैं मुझे माफ कर दो मैं रूल ओफ टाइम को लर्न करना चाहते है तुझे तुमने अभी दिखाया पर इसमें बहुत ज़्यादा काम है तो मैं इसे कॉंप्रियंड कर पाया तुम किस बारे में बात कर रहे हैं तुम प्रियंड करना चाहते है रूल ओफ टाइम को मेर से लुजंग बोलता है कि अगर में लिए चांस है तो मैं ऐसे नहीं छोड़ूंगा नो उसे यूइंग बोलती है मैं इसे 10% ही कॉंप्रियंड किया है और यह इतने ज़्यादा असान यह कॉंप्रियंड करने के लिए लूजंग बोलता है यह फर्स लेयर ओफ रूल ओफ लुजंग बोलता है कि क्या सपोर्ट बोलता है कि मुझे पता लग रहा है कि तुम एक अकेल इंसान थे तो मैं सची मुझे नहीं पता है कि टीम कैसे उप्रेट करती है लुजंग सोच रहता है मुझे अब ही आधार है कि ट्यांजी सैक थी उनके पास एक स्पेशल टक्टिक थी वो जैनुट नर्जी को कंबाइन कर सकते थे काफी स्लैश्ट रेल मार्शल आटिस के पर एक पाफ़फुल ब्लास्ट को अन्लीश कर सकते और काफी पाफ़फुल मार्शल आटिस को कैद भी कर सकते थे प्रिंस ओफ यान बोलता है कि चले एक प्रैक्टिकल एक्जांपल दिखाता हूं मैं तुम्हें लांच एंड जुए चुवांडों यहां प्याओ वो बोलते हैं ठीक है वो चारो एक फॉर्मेशन में खड़े जाते हैं प्रिंस ओफ यान बोलता है कि तुम इतना था अगर आपको वीडियो पसंदो तो लाइक करो नहीं फिर भी लाइक कर दो शेयर करो अपने दोस्तों साथ कमेंट करके विता अगर आपको वीडियो कसी लगिए सब्सक्राइब करो तब तक के लिए बाए